नमस्कार दोस्तों, फ्री कुकिंग यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। आज हम अलग अलग टाइप के अलग अलग फ्लेवर में मैकरोन प्रीमिक्स की रेसिपी आपके साथ शेयर करने आए हैं। इस वीडियो में मार्केट से भी अच्छा एकदम ताज़ा आलमंड फ्लोर बनाना बताया जाएगा। आपका आलमंड फ्लोर जितना ज़्यादा अच्छा होगा, आपका प्रीमिक्स और मैकरोन उतना ही बढ़िया बनकर तैयार होंगे। तो चलिए रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। अलग अलग फ्लेवर वाले मैकरोन बनाने के लिए प्रीमिक्स कैसे बनाया जाता है। सबसे पहले हम आलमंड फ्लोर बनाने जा रहे हैं। आलमंड फ्लोर बनाने के लिए मैंने यहाँ पर आधे बर्तन में पानी लिया है। पानी को तेज़ गर्म करना है। पानी के तेज़ गर्म होने पर मैं ले रही हूँ कॉटन बैग। आप कॉटन क्लॉथ ले सकते हैं। कॉटन बैग में मैं डाल रही हूँ एक कप बादाम। मैंने यहाँ पर डेढ़ सौ ग्राम बादाम लिए हैं। डेढ़ सौ ग्राम बादाम से आपके दो से तीन प्रीमिक्स बनकर तैयार होते हैं। बादाम को कॉटन बैग में डालने के बाद मैं इसे गरम-गरम पानी में डीप करूँगी और बाहर निकालूंगी। बार बार इसे गर्म पानी में डालना है और बाहर निकालना है। इस तरीके से मैं इसे आठ से नौ बार करूँगी। एक एक दो दो सेकंड के लिए बैग को पानी में रहने देना है। गैस की फ्लेम को हाई रखना है। आठ से नौ बार करने के बाद अब मैं इसका छिलका देखूंगी कि छिलका बादाम से अलग हुआ या नहीं। बादाम का छिलका बादाम से बिल्कुल भी अलग नहीं हुआ। मैं इसे फिर से पानी में डीप करूंगी। आठ से नौ बार मैं इसे पानी में डीप कर चुकी हूँ। अब मैं फिर से इसे आठ से दस बार पानी में डीप करूंगी। एक से दो सेकंड के लिए इसे पानी में डीप करके छोड़ना है। ऐसा करने से हमारे बादाम का छिलका अलग हो जाएगा और हमारे बादाम बहुत ज़्यादा सॉफ्ट नहीं होंगे। आठ से दस बार करने के बाद अब मैं इसको फिर से चेक करूंगी कि बादाम का छिलका अलग हुआ या नहीं। ये देखिए, टोटल सत्रह से अठारह बार करने के बाद बादाम का छिलका बादाम से आसानी से अलग हो रहा है। अब मैं गैस को बंद करूंगी और इन सभी बादामों का छिलका अलग करूंगी। बादामों को सूती कपड़े पर या फिर टॉवल पर डालना है। अब मैं इन सभी बादामों का छिलका अलग करूंगी। गर्म पानी में डीप करने से बादाम का छिलका आसानी से अलग हो जाता है। ये देखिए, हमने सभी बादाम का छिलका अलग कर दिया है। बादामों पर से छिलका अलग करने के बाद बादामों को टॉवल से सुखाना है। बादाम के ऊपर पानी बिल्कुल भी नहीं रहना चाहिए। बादामों के सूखने तक आपको अपने ओटीजी को 110 डिग्री पर 5 मिनट के लिए प्रीहीट होने के लिए रखना है। पंद्रह सोलह बार बादामों को पूछने से बादाम के ऊपर जो पानी था वह पानी सूख चुका है। ओटीजी प्रीहीट हो चुका है। अब मैं इन बादामों को हल्का सा बेक करने के लिए रखूंगी। बादामों को ट्रे पर फैलाते हुए मैं इसे 110 डिग्री पर दोनों ग्रिल ऑन करके 10 मिनट के लिए बेक करूंगी। बादाम को बेक करने से इसमें जो मॉइस्चर होगा वह मॉइस्चर ख़त्म हो जाएगा। घड़ी में टाइम लगा करके मैं इसे 10 मिनट बेक करने के बाद तब आपको दिखाती हूँ। ये देखिए, 10 मिनट में हमारे बादाम बेक हो चुके हैं। बादाम के बेक हो जाने के बाद इन्हें करना है एक प्लेट में। अब मैं बादामों को रूम टेम्परेचर पर आने दूंगी। बादाम रूम टेम्परेचर पर आ गए हैं। अब मैं इन्हें चिल्ड होने के लिए फ्रिज में रखूंगी। गर्मी के मौसम में आपको इन्हें एक रात के लिए फ्रिज में रखना है और सर्दी के मौसम में आपको इन्हें तीन से चार घंटे के लिए फ्रिज में रखना है। बादाम पूरी तरीके से चिल्ड हो जाएंगे तब हम इसका पाउडर बनाकर तैयार करेंगे।
ये देखिए बादाम को रखे हुए तीन से चार घंटे हो गए हैं। हमारे बादाम पूरी तरीके से चिल्ड हो गए हैं। अब हम इसका पाउडर बनाकर तैयार करेंगे। एक साथ सारे बादामों को मिक्सी के जार में डालना, थोड़े थोड़े बादाम मिक्सी के जार में डालने हैं। ठंडे ठंडे बादामों का पाउडर बनाएंगे तो इसमें जो ऑयल होता है वह ऑयल अलग नहीं होने का है। पाउडर बनाने से पहले मिक्सी का जार एकदम सूखा और ऑयल फ्री होना चाहिए। बादाम को मिक्सी में घुमाते समय इसे लगातार नहीं चलाना, रुक रुक कर चलाना है। तीन से चार बार दो दो सेकंड के लिए मिक्सी में घुमाने से बादाम का पाउडर बनकर तैयार हो जाएगा। तीन से चार बार बादामों को मिक्सी में घुमाने के बाद बादाम को छलनी में डालकर छानना है। प्रीमिक्स बनाने के लिए आपके बर्तन कांच के या फिर स्टील के होने चाहिए। यहाँ पर मैंने स्टील की छलनी ली है। छलनी के नीचे रखा है स्टील का बाउल। बादाम जितना ज़्यादा ठंडा होगा पाउडर भी उतना ही बढ़िया बनकर तैयार होगा। छानने के बाद मोटा मोटा बादाम का पाउडर बच गया, उस पाउडर को डालना है फिर से मिक्सी के जार में। मैं इसे फिर से मिक्सी में तीन से चार बार दो दो सेकंड के लिए घुमाऊंगी। तीन से चार बार मिक्सी में घुमाने के बाद मैं इसे फिर से छानूंगी। हाथों की फिंगर से नीचे को हिलाते हुए इसको छानना है, क्योंकि आलमंड फ्लोर जो होता है वह थोड़ा सा मोटा होता है, वह आसानी से छलनी में से बाहर नहीं निकलता है। छलनी में छानने के बाद बचे हुए बादाम को मैं फिर से मिक्सी के जार में डाल रही हूँ। मोटा मोटा बादाम का पाउडर मिक्सी के जार में थोड़ा सा रह गया, मैं इसमें थोड़े से बादाम और डालूंगी और इसे फिर से तीन से चार बार रुक रुक कर मिक्सी में घुमाऊंगी। यहाँ पर आपको इस बात का ध्यान रखना है, बादाम को लगातार मिक्सी में नहीं घुमाना है। मिक्सी में घुमाने के बाद मैं इसे फिर से छलनी में डालकर छानूंगी। बादाम के पाउडर को छानने के बाद बचा हुआ बादाम का पाउडर अगर आपको हल्का हल्का गर्म लग रहा है तो आपको बादाम के पाउडर को डालना है एक प्लेट में। बचे हुए बादाम के पाउडर को प्लेट में करने के बाद मैं इसे रख रही हूँ फ्रिज में, जिससे ये ठंडा हो जाए। इसी तरीके से मैं मिक्सी के जार में थोड़े थोड़े बादाम डालकर एक एक सेकंड के लिए तीन से चार बार मिक्सी में घुमाकर मैं इसका पाउडर बनाकर तैयार करूँगी। बचे हुए बादाम के मोटे मोटे पाउडर को ठंडा करने के लिए फ्रिज में रखूँगी। जितने भी बादाम थे उसका हमने पाउडर बनाकर तैयार कर दिया है। हमारा जो मोटा मोटा बादाम का पाउडर था जिसको हमने फ्रिज में रखा था वह पूरी तरीके से चिल्ड हो गया है। अब मैं इस बादाम के मोटे वाले पाउडर को मिक्सी के जार में डालकर इसका बारीक पाउडर बनाकर तैयार करूंगी। इसे भी तीन से चार बार एक एक सेकंड के लिए मिक्सी में घुमाना है। ये देखिए दो से तीन बार मिक्सी में बार बार घुमाने के बाद यहाँ पर हमारा बादाम का पाउडर बनकर तैयार हो गया है। इतने सारे बादामों में आपको थोड़ा सा बचा हुआ बादाम का मोटा मोटा पाउडर दिखाई दे रहा होगा। मैं इसे एक डिब्बी में करके रखने वाली हूँ। जब हम मैकरोन की गार्निशिंग करेंगे तब मैं इसको यूज करूँगी। ये देखिए यहाँ पर हमारा मार्केट से भी अच्छा ताज़ा ताज़ा बादाम का पाउडर बनकर तैयार हो गया है। आपको हमारे बादाम के पाउडर में मॉइस्चर बिल्कुल भी नहीं दिखाई दे रहा होगा। बादाम का पाउडर जितना ज़्यादा बढ़िया होगा आपके मैकरोन भी उतने ही ज़्यादा बढ़िया बनकर तैयार होंगे। आप घर में बादाम का पाउडर ना बना करके रेडीमेड आलमंड फ्लोर ले सकते हैं।
रेडीमेड आलमंड फ्लोर में मॉइस्चर और ऑयल बिल्कुल भी नहीं दिखाई देना चाहिए। अगर आपके आलमंड फ्लोर में ऑयल दिखाई दे रहा है तो आपके मैक्रोन बिल्कुल भी सही नहीं बनेंगे। रेडीमेड आलमंड फ्लोर को डायरेक्ट मैक्रोन बनाने के लिए यूज नहीं करना है। सबसे पहले ओटीजी को 110 डिग्री पर 5 मिनट के लिए प्रीहीट होने के लिए रखना है। ओटीजी हमारा प्रीहीट हो चुका है। अब मैं ले रही हूँ बेकिंग ट्रे। बेकिंग ट्रे के ऊपर डाल रही हूँ रेडीमेड आलमंड फ्लोर। यहाँ पर मैं अंदाजे से थोड़ा सा रेडीमेड आलमंड फ्लोर ले रही हूँ। आप वेट के हिसाब से भी ले सकते हैं। आलमंड फ्लोर को चारों तरफ सारे में फैलाना है। आलमंड फ्लोर को चारों तरफ फैलाने के बाद अब मैं इसे पाँच मिनट के लिए ओटीजी में बेक करूँगी। 110 डिग्री पर दोनों ग्रिल ऑन करके मैं इसे पाँच मिनट के लिए बेक करने वाली हूँ। ये देखिए घड़ी में टाइम लगा करके हमने इसे पाँच मिनट के लिए बेक कर दिया है। अब मैं इस गरम गरम आलमंड फ्लोर को करूँगी एक प्लेट में। प्लेट में करने के बाद मैं इसे रूम टेम्परेचर पर आने दूँगी। Readymade almond flour room temperature पर आ गया है। यहाँ पर हमारा घर का बना हुआ और रेडीमेड आलमंड फ्लोर दोनों ही तैयार हैं। अब हम इन दोनों से अलग अलग फ्लेवर में मैक्रोन प्रीमिक्स बनाकर तैयार करेंगे। सबसे पहले मैं घर के बने हुए आलमंड फ्लोर से मैक्रोन प्रीमिक्स बनाकर तैयार करूँगी। प्रीमिक्स बनाने के लिए वेट स्केल का होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आप कप या स्पून मेजरमेंट से मैक्रोन नहीं बनाकर तैयार कर सकते। मैक्रोन सेल्स बनाने के लिए एक्यूरेट मेजरमेंट का होना कंपलसरी है। यहाँ पर मैं ले रही हूँ पचास ग्राम आलमंड फ्लोर। पचास ग्राम आलमंड फ्लोर से आपके सोलह मैक्रोन सेल्स बनकर तैयार होंगे। फिलिंग के साथ आठ मैक्रोन बनकर तैयार होते हैं। पचास ग्राम आलमंड फ्लोर को लेने के बाद मैं इसे डाल रही हूँ छलनी में। प्रीमिक्स बनाने के लिए आप जितने भी बर्तन यूज कर रहे हैं वे सभी बर्तन स्टील के या फिर कांच के होने चाहिए। यूज होने वाले सभी बर्तनों को अच्छी तरीके से सुखा लेना है। आपके बर्तन बिना ऑयल और मॉइस्चर के होने चाहिए। अब मैं प्रीमिक्स में यूज करने वाली हूँ आइसिंग शुगर। यहाँ पर मैंने अर्बन प्लेटर की आइसिंग शुगर यूज की है। आप कोई से भी अच्छे ब्रांड की आइसिंग शुगर ले सकते हैं। प्रीमिक्स बनाने के लिए आप यहाँ पर 40 से 50 ग्राम आइसिंग शुगर ले सकते हैं। 50 ग्राम आइसिंग शुगर लेने के बाद मैं इसे भी डाल रही हूँ छलनी में। इन दोनों इंग्रेडिएंट को छलनी में छानना है। छानते समय छलनी में मोटे मोटे इंग्रेडिएंट्स रह जाने पर उसे वापस बाउल में डालना है। छलनी में छानने के बाद इसे एक बार अच्छे तरीके से मिक्स करना है। आलमंड फ्लोर आइसिंग शुगर के साथ अच्छे तरीके से मिक्स हो जाए, इसलिए मैं इसको डाल रही हूँ मिक्सी के जार में। मिक्सी का जार ऑयल फ्री और एकदम सूखा हुआ होना चाहिए। मैं इसे तीन से चार बार मिक्सी में घुमाऊंगी। मिक्सी को रोक रोक कर एक एक सेकंड के लिए इसे मिक्सी में घुमाना है। मैक्रोन प्रीमिक्स में यूज होने वाले कोई से भी इंग्रेडिएंट को मिक्सी में लगातार नहीं चलाना है। ये देखिए हमने इसे एक एक सेकंड के लिए तीन से चार बार मिक्सी में घुमा दिया है। अब मैं इसे फिर से डाल रही हूँ छलनी में। छलनी में इसे छानना है। इसमें जो लम्ब्स होंगे वे लम्ब्स ख़त्म हो जाएंगे। मिक्सिंग जितनी ज़्यादा अच्छी होएगी हमारे मैक्रोन सेल्स भी उतने ही बढ़िया बनकर तैयार होंगे।
ये देखिए, यहाँ पर हमारा बेसिक मैक्रोन प्रीमिक्स बनकर तैयार हो गया है। आप इस प्रीमिक्स से सैफरॉन और कॉफ़ी फ्लेवर के मैक्रोन भी बनाकर तैयार कर सकते हैं। इस प्रीमिक्स से सैफरॉन और कॉफ़ी फ्लेवर के मैक्रोन सेल्स बनाने की रेसिपी हम आपके साथ जल्द ही शेयर करने वाले हैं। आप इस प्रीमिक्स से कलरफुल मैक्रोन सेल्स या फिर बिना कलर के मैक्रोन सेल्स भी बनाकर तैयार कर सकते हैं। अब हम दूसरे फ्लेवर में मैक्रोन प्रीमिक्स बनाकर तैयार करने वाले हैं। बेसिक प्रीमिक्स बनाने के लिए हमने 50 ग्राम आलमंड फ्लोर लिया था। अब मैं ले रही हूँ 45 ग्राम आलमंड फ्लोर। 45 ग्राम आलमंड फ्लोर को डालना है छलनी में। इसके बाद मैं ले रही हूँ आइसिंग शुगर। 50 ग्राम आइसिंग शुगर लेनी है। 50 ग्राम आइसिंग शुगर को मैं डाल रही हूँ छलनी में। अब मैं ले रही हूँ कैडबरी ब्रांड का कोको पाउडर। कोको पाउडर आप कोई से भी अच्छी ब्रांड का ले सकते हैं। मैं यहाँ पर 10 ग्राम कोको पाउडर ले रही हूँ। कोको पाउडर को डालना है छलनी में। इन सबको छलनी में छानना है। छानने के बाद इसे एक बार अच्छे तरीके से मिक्स करना है। अच्छे से मिक्सिंग करने के लिए मैं इसे डाल रही हूँ मिक्सी के जार में। एक एक सेकंड के लिए मैं इसे मिक्सी में तीन से चार बार घुमाऊंगी। मिक्सी में घुमाने के बाद यहाँ पर हमारा चॉकलेट मैक्रोन प्रीमिक्स बनकर तैयार हो गया है। अब मैं इसे डाल रही हूँ छलनी में। प्रीमिक्स में कोई गांठें ना रहे, इसलिए इसको छलनी में छानना है। ये देखिए, यहाँ पर हमारा चॉकलेट फ्लेवर में मैक्रोन प्रीमिक्स बनकर तैयार है। अब मैं कोकोनट फ्लेवर का मैक्रोन प्रीमिक्स बनाकर तैयार करूँगी। मैं घर का बना हुआ आलमंड फ्लोर ले रही हूँ। 25 ग्राम आलमंड फ्लोर लेना है। 25 ग्राम आलमंड फ्लोर को डालना है छलनी में। इसके बाद मैं ले रही हूँ कोकोनट फ्लोर। कोकोनट फ्लोर आप कोई सी भी अच्छी ब्रांड का ले सकते हैं। 25 ग्राम हमने आलमंड फ्लोर लिया था, 25 ग्राम हम ले रहे हैं कोकोनट फ्लोर। 25 ग्राम कोकोनट फ्लोर लेने के बाद इसे डालना है छलनी में। इसके बाद मैं ले रही हूँ आइसिंग शुगर। कोकोनट फ्लोर थोड़ा सा मीठा होता है, इसलिए मैं यहाँ पर ले रही हूँ 40 ग्राम आइसिंग शुगर। 40 ग्राम आइसिंग शुगर को डालना है छलनी में। अब मैं इन सबको छलनी में छान रही हूँ। छानते समय जो मोटा मोटा रह जाता है इसे वापस बाउल में डालना है। इन सबको करना है आपस में अच्छे तरीके से मिक्स। अच्छे तरीके से मिक्सिंग करने के लिए मैं इसे मिक्सी के जार में डाल रही हूँ। एक एक सेकंड के लिए मैं इसे मिक्सी में तीन से चार बार घुमाऊंगी। मिक्सी में घुमाने के बाद मैं अपने कोकोनट मैक्रोन प्रीमिक्स को डाल रही हूँ छलनी में। इसमें कोई गांठें ना रहे, इसलिए इसको छलनी में छानना है। छलनी में छानने के बाद यहाँ पर हमारा कोकोनट फ्लेवर में मैक्रोन प्रीमिक्स बनकर तैयार हो गया है। अब मैं बनाने जा रही हूँ पिस्ता मैक्रोन प्रीमिक्स। प्रीमिक्स बनाने के लिए मैं सबसे पहले ले रही हूँ आइसिंग शुगर। यहाँ पर मैं 50 ग्राम आइसिंग शुगर ले रही हूँ। आइसिंग शुगर को डालना है मिक्सी के जार में। इसके बाद मैं ले रही हूँ पिस्ता। मैं यहाँ पर 25 ग्राम पिस्ता लूँगी। मार्केट से पिस्ता लेने से पहले आपको अपने पिस्ते को चेक करना है। आपके पिस्ते में किसी प्रकार की महक या फिर मुलायम नहीं होना चाहिए। पिस्ते को मार्केट से लाकर तीन से चार घंटे के लिए फ्रिज में रखना है, जिससे वह ठंडा हो जाए। 25 ग्राम पिस्ता लेने के बाद मैं इसे डाल रही हूँ मिक्सी के जार में। ठंडे ठंडे पिस्ते से बिना ऑयल छोड़े पिस्ते का पाउडर आसान तरीके से बनकर तैयार हो जाएगा। इन दोनों को करना है मिक्स।
अब मैं इसे दो दो सेकंड के लिए चार से पाँच बार मिक्सी में घुमाऊंगी। ये देखिए, हमने इसे मिक्सी में घुमा लिया है। मिक्सी में घुमाने के बाद इसे डालना है छलनी में। अब मैं इसमें आलमंड फ्लोर डालूंगी। 25 ग्राम हमने पिस्ता लिया था, 25 ग्राम लेना है आलमंड फ्लोर। यहाँ पर मैं रेडीमेड आलमंड फ्लोर ले रही हूँ, आप होममेड आलमंड फ्लोर ले सकते हैं। 25 ग्राम आलमंड फ्लोर को डालना है छलनी में। इन सबको छलनी में छानना है। छानने के बाद जो मोटा मोटा रह गया है उसे वापस बाउल में डालना है। इसे आपस में मिक्स करते हुए मैं इसे डालूंगी मिक्सी के जार में। मिक्सिंग अच्छे से हो इसलिए मिक्सी के जार में डालना कंपलसरी है। एक एक दो दो सेकंड के लिए मैं इसे तीन से चार बार मिक्सी में घुमाऊंगी। रुक रुक कर मिक्सी में घुमाने के बाद अब मैं पिस्ता मैकरोन प्रीमिक्स को डाल रही हूँ छलनी में। इसमें कोई गांठें ना रहे इसलिए इसको छलनी में छानना है। ये देखिए, यहाँ पर हमारा पिस्ता फ्लेवर में मैकरोन प्रीमिक्स बनकर तैयार हो गया है। आप इसी मेथड के साथ hazelnut, cashew, peanut macaron premix बनाकर तैयार कर सकते हैं। आप इस प्रीमिक्स से केसर पिस्ता मैकरोन सेल्स भी बनाकर तैयार कर सकते हैं। अब हम बनाने जा रहे हैं ओरियो मैकरोन प्रीमिक्स। यहाँ पर मैंने सबसे छोटे साइज वाला ओरियो बिस्किट का पैकेट लिया है। बिस्किट के ऊपर से क्रीम को बिल्कुल हटा देना है। प्रीमिक्स बनाने के लिए बिस्किट के ऊपर क्रीम बिल्कुल भी नहीं होनी चाहिए। प्रीमिक्स बनाने के लिए मैं पंद्रह ग्राम बिस्किट लूँगी। बस आपको यहाँ पर इस बात का ध्यान रखना है, बिस्किट पर क्रीम बिल्कुल भी नहीं होनी चाहिए। पंद्रह ग्राम बिस्किट के लिए यहाँ पर हमारे पाँच बिस्किट लगते हैं। इन बिस्किटों के छोटे छोटे टुकड़े करके इन्हें मिक्सी के जार में डालना है। इसके बाद मैं ले रही हूँ आइसिंग शुगर। बिस्किट में मिठास होती है इसलिए मैं यहाँ पर 45 ग्राम आइसिंग शुगर ले रही हूँ। 45 ग्राम आइसिंग शुगर को डालना है मिक्सी के जार में। इन दोनों को करना है आपस में अच्छे तरीके से मिक्स। मिक्सिंग हो जाने के बाद मैं इसे दो दो सेकंड के लिए तीन से चार बार मिक्सी में घुमाऊंगी। मिक्सी में घुमाने के बाद मैं इसे डाल रही हूँ छलनी में। अब मैं लेने वाली हूँ आलमंड फ्लोर। यहाँ पर मैं 40 ग्राम आलमंड फ्लोर लूँगी। 40 ग्राम आलमंड फ्लोर को लेने के बाद इसे डालना है छलनी में। इन सबको छलनी में छानना है। छलनी में छानते समय बिस्किट के जो छोटे छोटे टुकड़े रह गए हैं उन टुकड़ों को हाथों से क्रश करते हुए मैं इसे छानूंगी। छानने के बाद इन सबको करना है आपस में मिक्स। अच्छे तरीके से मिक्सिंग करने के लिए मैं इसे मिक्सी के जार में डालूंगी। मैं इसे फिर से एक एक सेकंड के लिए तीन से चार बार मिक्सी में घुमाऊंगी। रुक रुक कर मिक्सी में घुमाने के बाद ओरियो मैक्रोन प्रीमिक्स को डालना है छलनी में। इसमें कोई गांठें न रहे, छलनी में छानना है। ये देखिए, यहाँ पर हमारा ओरियो फ्लेवर में मैक्रोन प्रीमिक्स बनकर तैयार हो गया है। आप इसी तरीके से दूसरे फ्लेवर के बिस्किट से भी मैक्रोन प्रीमिक्स बनाकर तैयार कर सकते हैं। आप मैक्रोन प्रीमिक्स को गर्मी के मौसम में पंद्रह से बीस दिन और सर्दी के मौसम में डेढ़ से दो महीने रूम टेम्परेचर पर रख सकते हैं और फ्रिज में गर्मी में एक महीने के लिए और सर्दी में तीन से चार महीने के लिए रख सकते हैं। आपका आलमंड फ्लोर जितना ज़्यादा फ्रेश होगा, आपके मैक्रोन प्रीमिक्स की शेल्फ लाइफ भी उतनी ज़्यादा बनी रहेगी। प्रीमिक्स को जिपलॉक बैग में करके बैग को एयर टाइट कंटेनर में रखना है।
अगर आपको मैक्रोन की क्लास में मैक्रोन प्रीमिक्स की रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ इस रेसिपी की वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। मैक्रोन प्रीमिक्स की रेसिपी को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। इस क्लास की आने वाली मैक्रोन प्रीमिक्स से बने मैक्रोन सेल्स की रेसिपी हम आपके साथ जल्दी ही शेयर करने वाले हैं। ओके दोस्तों, फिर मिलेंगे। Bye bye.